Hello doston, kaise ho aap sabhi doston। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं number theory के बारे में। बेसिकली ये जो problem होती हैं आप इनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि बेसिकली जिस भी प्रोग्रामिंग problem में आपको मैथमेटिक्स इंक्लूडेड दिखती है उस प्रॉब्लम्स को हम कहते हैं number theory. तो जैसा कि आपने देखा होगा जीसीडी फाइंड आउट करना होता है, एलसीएम फाइंड आउट करना होता है, प्राइम नंबर फाइंड आउट करने होते हैं। आपको कहीं पर कॉम्बिनेशन निकालने हो तो N C three, N C two, N C N find करना होता है, एन सी एम, या फिर आपको कहीं पर कॉम्बिनेशन की जगह आपको परम्यूटेशंस निकालने हो तो आपको ज़रूरत पड़ती है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की। प्राइम नंबर फाइंड आउट करने का मैंने बता ही दिया। फिबोनाची सीरीज़ निकालनी होती है, फिबोनाची सीरीज़ निकालनी होती है, आपको मॉड निकालना होता है, आपको मल्टीप्लिकेशन करना होता है, आपको एक सीरीज़ गिवन होती है, जैसे मान लीजिए वन टू थ्री फोर, तो इसका आपको सम निकालना होता है। या मान लीजिए आपको गिवन है कि एनथ टर्म अगर किसी सीरीज़ की टू एन माइनस वन है तो उस सीरीज़ में आपको एक इंटीजर गिवन होगा एम, आपको बताना है कि इस टर्म तक कितना जो उसका सम है सीरीज़ का वो क्या होगा। तो बेसिकली ऐसी प्रॉब्लम्स में आपको कुछ नहीं करना होता, बस एन में आप वैल्यूज़ पुट करते जाइए और आपको सीरीज़ मिल जाएगी। जैसे कि इसमें अगर आप एन की वैल्यू वन पुट करेंगे तो वन मिलेगा, टू पुट करेंगे तो थ्री मिलेगा, थ्री पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगा फाइव। इस तरीके से ये आपको ऑड नंबर की सीरीज़ बन गई। तो आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए और sum of odd number, sum of odd numbers, sum of even numbers and sum of natural numbers, natural number और sum of square of natural number, square of natural number. इस तरीके से आपको मैथमेटिक्स के काफ़ी सारे जो फॉर्मूलेज हैं, जो आइडेंटिटीज़ हैं, वो सब आपको याद होने चाहिए अगर आपको इस तरीके की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है जो कि है number theory. बेसिकली मैं आपको बता दूं प्रोग्रामिंग में इसका क्या वेटेज है, मतलब प्रोग्रामिंग में आपको सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट वेटेज इसका मिल जाएगा। मतलब हर problem में आपको डायरेक्टली प्राइम नंबर नहीं फाइंड करना होगा, आपको किसी और तरीके से आपको फाइंड आउट करना होगा। कोई स्टोरी दे रखी होगी उसमें से आपको समझना होगा कि हाँ इसमें प्राइम नंबर की ज़रूरत पड़ रही है, या इसमें मेरे को मॉड निकालना है, इसमें मेरे को रिवर्स करना है। जैसा कि आपने T C S mockvita twenty twenty की प्रॉब्लम्स में देखा होगा कि छः में से छः की छः problem में मैथमेटिक्स इंक्लूडेड थी। किसी में आपको प्राइम नंबर फाइंड करना था, किसी में आपको फिबोनाची सीरीज़ निकालनी थी, किसी में आपको एन सी टू निकालना था, जैसा कि हम कोलिजन वाली problem में देख सकते हैं आपको कॉम्बिनेशन निकालना था।
कहीं आपको एन नंबर्स का सम निकालना था। इसी तरह से हर क्वेश्चन में किसी ना किसी तरह से आपको मैथमेटिक्स निकाली थी, एक में प्रोबेबिलिटी का भी यूज़ हुआ था। तो number theory काफ़ी ज़्यादा वेटेज रखती है ऐसे एग्ज़ाम्स में, ऐसे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में। अगर आपने TCS MOCKVITA नहीं दिया था या किसी वजह से आपका रह गया था और आपने उसकी प्रॉब्लम्स नहीं देख पाए हैं, तो आई बटन में मेरी पूरी प्लेलिस्ट मैंने डाली हुई है। TCS MOCKVITA की सारी प्रॉब्लम्स को मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, उनके सॉल्यूशन भी दिए होंगे, उसको चेकआउट ज़रूर कीजिएगा अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी अभी तक तो। तो बेसिकली आपको इस पर अच्छी कमांड होनी चाहिए, तभी आप इसको सॉल्व कर पाएंगे। मैं इस पूरी सीरीज़ लेकर आ रहा हूँ number theory के बारे में, उसमें मैं हर एक टॉपिक को अलग से डिस्कस करूँगा, जैसे कि जीसीडी, प्राइम, प्राइम को फाइंड आउट करने के लिए अच्छी जो इफेक्टिव वे होते हैं वो क्या हैं, हम कम टाइम में प्राइम सारे नंबर को फाइंड आउट कैसे कर सकते हैं, हम जीसीडी कम टाइम में कैसे निकाल सकते हैं, वो सब हम बात करने वाले हैं। सीव के बारे में बात करेंगे हम, यूक्लिड थ्योरम के बारे में बात करेंगे हम, फिबोनाची सीरीज़ कैसे फाइंड आउट करते हैं जल्दी से, फैक्टोरियल कैसे निकालते हैं, वो सब हम बात करने वाले हैं। फैक्टोरियल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस सीरीज़ में, इस टाइप की प्रॉब्लम्स में। तो बेसिकली हम अगली वीडियो से बात करेंगे। इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको number theory का Introduction देने आया था कि number theory है क्या, हम इसको यूज़ क्यों करते हैं, क्यों ये हमें ज़रूरत पड़ेगी इसकी आगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको इस वीडियो पर, इस टॉपिक पर और वीडियोस चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियोस आगे मिलती रहें और आप number theory में मास्टर बन जाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।